विलकम तो टेलीन एंट सर्विसेस, दोस्तों आगका वीडियो है यूजर वस गोरिण सेकेरियोटी इन टेली बहुत से सिनारियोस में गोर्नवाइस यूजर को सेकेरियोटी देने कर रहता है य episode आकंगो यma 날ा से यूजर ये गोरिण कर बेलके तो इस सिनारियो में हमारे कस्टमर को हमने solution प्रवेट किया है तो वह solution आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ, चलिए शुरू करते है Company create करने के बाद user type में जाएकि users को different कर लेना है For example, मैंने Company create करके रखा है यहां पर दिखाने के यहां पर users दिखाता हूँ user B, user B को active godon मैंने दिया है, godon 1 ठीक है, user C है, user C को मैंने तीनों godon दे दिये है, main location godon 1, godon 2 दिया है अब जिस user से हम login करेंगे, user B से login करते है यहां पर godon report आएजी, वो godon report में सिर्फ दिखी godon दिखेगा user B को वो filter भी कर सकता है, यहां पर filter भी हमने दिया है silver user, gold user बोलगे, gold user के कितना है, all items कर सकते हैं, फिर gold user ही आएगा यहां पर, all बोले दो all भी ले सकते हैं, जितने भी items है वो items आ जाएंगे यहां पर group वाइस filter कर सकते है, category वाइस filter कर सकते है, item level, item level में भी हम filter कर सकते है तो keynote के दे दिया है, जो user का एक हो जिर्प, इनको सारे groups दिखेंगे, admin level है admin level को सारे groups दिखेंगे, और admin filter भी कर सकता है, group level, item level, category level user है, जो user login करता है, यहां पर show होंगे, c user login किया है, c user को हमने सारे गोड़न्स दिए है, तो सारे गोड़न्स दिखेंगे, b user को हमने सिर्फ एक ही गोड़न दिखेंगे, दोस्तो मेरे चानल को सब्सक्रेब कर लीजिए, मैं टैली के रिलेटेट नयने कस्टमाजेशन लाता रहता हूं, यूजर के हिसाब से, वह आपको बताता रहता हूं, अगर से कुछ नीड है, कस्टमाजेशन के डिफरेंट वर्क दी मेरे को कांटक कर सकते हैं, थैंक यू फॉर वाचिंग और वीडियो, थैंक यू वरी मॉंच.